तो आज मैं बनाने जा रही हूँ अर्वी की रस्तार सब्जी में यह सब्जी में थोड़ी डिफेंट तरीके से बनाने वाली हूँ तो आप देखिए सब्जी बहुत अच्छी बनी है वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज एक लाइक से और कमेंट करना ना बूलिएगा मेरे प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा तो चली रेसिपी को स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने लिया है 50 क्राम के करीब मशूर की डाल उसको मैंने पानी में भीगो कर छोड़ दिया है ताकि यह थोड़ा फूल जाए इसके बाद यहां मैंने लिया है हाफ क जीर्भी मैंने याप की जीर्भी के लिए 50 क्राम मसूर की डाल को इठ किया है इससे से इच्छे से छील लिया है और शहले Constitution अब एससे वाष करके मैं इसे कट कर लूगी तो यह मैंने कट करके लिया है और यहां पर मैं ले रही हूँ मशाले मैं मैं आट लिया है रहिशन के काली मिर्ज, जीर, दो लाल मिर्ज, तेज पत्ते और एक मिडियम साइस का प्यास दो मिडियम साइस की टमाटर तो सबसे पहले हम टमाटर और प्यास को काट लेंगे और इधर मेरा दाल भी फूल चुका है तो अब मैं यह कुकर को गरम करूंगी इसके बाद हमें आड़ करना है इसमें तीन से चार बड़ी चम्मे सरसो का तेल आप किसी भी कुकिंग ओयल का इस्तवाल कर सकते हैं यह आप इसमें दो तीच पते इसके बाद मैं आड़ कर दोंगी ओनियन प्यास को आड़ कर दोंगी कटिवे प्यास को इसे थोड़ा सा फ्राइब करेंगे हम वह जादा कॉल्ड इन ब्राउन नहीं करना हमें इसके बाद हम इसमें अर्भी और ओने और अर्बी को आड़ कर दिया और अर्पी को इस तरह से मिक्स कर लेंगे और ओनियान और ओक्ते । इसके बाद ढक कर हम इससे 5 मुट तक इसी तरह पकाएंगे मेडियम फ्लेम में करकर तो मैं इससे ढख देती हूं एक बार होट चल तो यहां मैं इसे ढख दे रहे हूं और यह जब तक ढख के थोड़ा सा एक स्टीम लगता है तब तक मैं मसाले तयार कर लेती हूं तो इन मसालों के में पीसना है तो सबसे पहले पीस कर रेडि कर लेते हैं मसाले को तो ये मसाला मेरा पीस चुका है मैं इसमें एड़ कर दे रही हूं हल्दी पाउडर एक चमच अब मसाले की मात्रा घटा बढ़ा सकते हैं अपने अनुशार से और इसी में मैं एड़ कर दे रही हूं नमक जितना सब्जी की क्वाइंटिटी उससे एकॉर्डिंग मैंने नमक एड़ कर दिया है अब मैं यहां सब्जी की और चलती हूं तो यह दिखिए इसका भी कलर थोड़ा चेंज वना स्टार्ट हो किया है और यह बिल्कुल हल्का भून चुका है तो इस कंडिशन में अब हम इसमें अट कर देंगे सारे मसाले को यह देखिए मैंने मैंसाले को एड़ कर दी है अब तक करना हम इसी तरह से तो यह बिलकुल मैं इसे ट्राइ ले रही हूं कि इसको बिल्कुल इसी तरह से मिक्स करती वह से तरह कर लेना है जब फूरी सी नाइक हुझे हैं इसके बाद मसाले जब थोड़े पक जाएंगे तो भीकोशा पाधिए टमाटर और मसूर की दाल अच्छे से दूख कर और इसमें आड़ कर देना है अब साथ में इसे मिक्स करना हमें और पकाना है तब तक पकाना है जब तक कि मसाले का कच्छापन दूर नहों जाए तो आप देख पा रहे होंगे यह लगभग पक चुका है तो आप इसे घर पर एक बार चबर इससे बना कर इस तरीके से ट्राइ किजेगा अब मैं एट कर दे रही हूं मैंने 50 ग्राम लिया था दाल तो इसके लिए मैंने एक कटोरी में यहां पानी आट कर दूँगी एक कटोरी पानी आट करूँगी और हाफ कटोरी और डालूँगी क्योंकि दाल भी पकना है इसमें तो मैंने वन कटोरी और हाफ कटोरी मैंने पानी आट कर दिया है अब मैं यहां इसे बंद कर दे रही हूं गैस को और दो विश्य लाने तक मैं इसे पकाना है तो चलिए मैं देखते हूं मेरी सबजी बनकर कैसी रेडी हुई है तो आप देख पा रहे हूंगे बहुत ही अच्छा टैक्स से राय हुआ है और यह जितना अच्छा दिख रहा है उतना अच्छा खाने में भी है तो आप अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक करना ना भूलिएगा और हमें कमेंट करके कमेंट्स अक्सर में जरूर बताइए का मेरी रेसीपी कैसी लगी मैं फीर एक नहीं रेसीपी के साथ आँगी तो तक के लिए बाई बै टेक केर और थैंक्स पू वाचिंग